घर को साफ-सुथरा और मैनेजेबल रखने के लिए हर एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है और हर एक चीज़ को सही से मेंटेन करना पड़ता है। अगर आप एक भी चीज़ को छोड़ देना तो वो चीज़ काफ़ी ख़राब हो जाती है और फिर उसको आप सुधारने की कोशिश करें तो नहीं हो पाती है। नमस्ते फ्रेंड्स, मैं सरिता आपका अपने इस चैनल पर एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ अपना bathroom cleaning रूटीन। वैसे मुझे डीप क्लीनिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती है क्योंकि मैं रेगुलर बेसिस पे ना मैंने ऐसे नियम बना रखा है कि मैं इसको रेगुलर क्लीन करती रहूँ, जिससे कि ये साफ़ बना रहे और कभी एकदम से ज़्यादा मेहनत की मुझे ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन आज आपके साथ मैं प्रॉपर क्लीनिंग शेयर कर रही हूँ। तो वॉश बेसिन जो है ये तो मेरा हमेशा साफ़ ही रहता है क्योंकि इसको मैं एक दिन छोड़कर एक दिन क्लीन करती हूँ, क्योंकि एक दिन दूसरे बाथरूम का होता है और नेक्स्ट डे नेक्स्ट बाथरूम का, तो इस वजह से एक दिन छोड़ के एक दिन इनका नंबर आता है। और जो वॉश बेसिन के नीचे मैंने ये बॉक्स लगवाया हुआ है, इसको भी मैं हफ्ते में एक बार क्लीन करती हूँ। किसी भी चीज़ से आप इसे क्लीन कर दीजिए और फिर अच्छे से इसे रगड़ दीजिए, क्योंकि हार्ड वाटर स्टेन जो होते हैं वो बहुत ही मुश्किल से जाते हैं अगर एक बार पड़ जाएँ तो। तो इसको अच्छे से रगड़ दीजिए। किसी मैं नॉर्मल डिटर्जेंट लेके और जूने से इनको रगड़ देती हूँ और गीले कपड़े से फिर इसे पोंछ देती हूँ, क्योंकि ये मेरा जो बॉक्स है ना ये लकड़ी का बना हुआ है, तो इसको ख़राब हो जाएगा, ये दीमक वगैरह लग जाएगी, इस वजह से मैं इसका प्रॉपर केयर मुझे करनी पड़ती है। और ऊपर की जो वॉश बेसिन है उसको भी अच्छे से क्लीन कर दीजिए। पानी से मैंने अपना वॉश बेसिन धो दिया है। मैं इसको ज़्यादातर क्लीन करती हूँ हार्पिक से और बिल्कुल ये क्लीन हो जाता है, साफ़ सुथरा हो जाता है। डेली बेसिस पर अगर आप इसे क्लीन कर रहे हैं तो डिटर्जेंट काफ़ी है, लेकिन हफ्ते में एक बार हार्पिक यूज़ कर लीजिए, आपका वॉश बेसिन ना हमेशा चमकता रहेगा। तो देखिए मेरा जो नीचे का इसका कैबिनेट है वो भी क्लीन हो गया है, एकदम साफ़ हो गया है और बस गीले कपड़े से मैंने इसे पोंछ दिया, जो भी डिटर्जेंट के दाग धब्बे थे सब हट जाएंगे। मैंने बहुत सारे टाइल्स में होल नहीं करवाए हैं, कीलें नहीं गड़वाई हैं, जिससे कि सामान को रखने में बड़ी परेशानी होती है, जैसे कि जो रेगुलर यूजेस का सामान है। तो इस तरीके के आप स्टोरेज के कंटेनर आप ले सकते हैं ऑनलाइन। ये मैंने लास्ट ईयर लगाया था सर्दियों में ही और इसको एक साल हो गया है और बहुत अच्छा ये स्टडी है और अच्छे से काम कर रहा है। आज मैंने इसको भी पूरा निकाल के अच्छे से क्लीन कर दिया है। आप देख सकते हैं कि ये भी काफ़ी दिनों से इसको ध्यान नहीं दिया था तो गंदा हो रखा था और इसको अच्छे से रगड़ कर साफ़ कर दिया है। ये चार के सेट में मुझे मिला है और चार के सेट में काफ़ी यूज़फुल है, काफ़ी सामान इस पर आ जाता है और अच्छा काम दे रहा है ये। अच्छे से इसके सारे जितने भी पार्ट थे उन सभी को मैंने मांझ दिया है।
तो ये चार का सेट था, इसको अच्छे से मैंने वॉश कर दिया, जूने की हेल्प से रगड़ दिया। और देखिए ये लास्ट ईयर की वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जब मैंने इसे इंस्टॉल किया था तो इसका नाप जितनी दूरी पे मुझे रखना था उतना मैंने लिया। और इसके साथ ना एडहेसिव हुक्स आते हैं, एक एक्स्ट्रा था और एक ना गलती से मेरे से गलत जगह मैंने प्लेस कर दिया, फिर इसको लगाना थोड़ा मुश्किल था, तो लेकिन एक्स्ट्रा था तो उससे काम चल गया। आप क्या कीजिए ना, अच्छे से नाप कर कि कहाँ पे आपको इसको चिपकाना है तभी चिपकाइए, वरना ये बड़ी परेशानी हो जाती है अगर गड़बड़ हो जाए तो, है ना। तो आप अच्छे से इसको नाप कर, निशान लगा कर तब आप इसे पेस्ट कीजिए और तब लगाइए। ये देखिए अच्छे से मैंने यहाँ पे फिर दोबारा ना नाप लेके लगाए और ये मैंने इस तरीके से फिर यहाँ पर लगा दिए थे। अब इनको क्लीन कर रही हूँ, एक साल हो गया है, अच्छे से काम कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये मैंने मीशो से मंगाए थे और इसका लिंक ना अगर आप चाहेंगे तो मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूँगी, आप अगर मंगाना चाहते हैं तो मंगा सकते हैं। तो अब इन सबको मैं यहाँ पर अच्छे से पानी से वॉश कर दूँगी, जितने भी ये मेरे यहाँ पर स्टोरेज के बॉक्सेस हैं, साबुन रखने वाले हैं, सबको मैंने अच्छे से धो दिया है। क्योंकि अगर जब आप किसी चीज़ को क्लीन कर रहे हो ना, तो मैंने पहले भी आपके साथ शेयर किया कि अच्छे से उसे क्लीन कर दीजिए। उस जगह की जो भी चीज़ें हैं, उस कोने की जो भी चीज़ें हैं, उसकी ना अच्छे से डीप क्लीनिंग कर दीजिए। आपको फिर बार-बार उसे क्लीन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और उसको बस हमें फिर क्या करना है, एक बार वाइप करना है और ऑर्गेनाइज करना है। उसको बार-बार हटा कर क्लीन करने की हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वॉश करके मैंने दोबारा से इन्हें इनकी जगह पर लगा दिया और इनमें मैंने अपना फिर सारा सामान जो भी मैं इसमें रखती हूँ, ब्रश होल्डर है, ये शेविंग फोम है और कुछ भी जो भी चीज़ें, शैम्पू वगैरह, सारी चीज़ें इस तरीके से मैं इसमें ऑर्गेनाइज़ करके रखती हूँ, जो भी रेगुलर बेसिस पर चाहिए होता है। एक डब्बे में ना मैं थोड़ा डिटर्जेंट ज़रूर रखती हूँ, जो कि बाथरूम साफ़ करने के लिए या किसी चीज़ को, बाल्टी वगैरह को धोने के लिए मुझे काम में आ जाता है। बाल्टी वगैरह जब हम धोते हैं ना, तो इसका भी एक रूटीन सेट कर लीजिए कि आपको एक अगले दो दिन बाद धोना है या तीन दिन बाद इसे वॉश करना है। तो इस तरीके से आप एक रूटीन सेट कीजिए तो आपका जितना भी सामान बाथरूम में है ना, तो उतना साफ़ रहेगा। बस एक चीज़ पकड़ लीजिए कि मुझे नहाने से पहले इस चीज़ को साफ़ करना है, आज फ्लोर साफ़ करना है, आज मुझे बाल्टी चौकी साफ़ करनी है, आज मुझे ये साफ़ करना है। तो इस वजह से ना आपका पूरा बाथरूम क्लीन रहेगा और हमेशा साफ़ रहेगा। तो इस तरीके से ना मैं अपने बाथरूम को क्लीन करती हूँ और एक तरीके का रूटीन मैंने बनाया हुआ है कि नहाने से पहले मुझे ये चीज़ साफ़ करनी है। वॉश बेसिन जैसे कि हम कर सकते हैं नहाने के बाद भी, टाइल्स भी हम नहाने के बाद साफ़ करते हैं, कर सकते हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसे होती हैं जैसे सीट हो गई है, पॉट हो गया है, तो उसको तो आपको नहाने से पहले ही क्लीन करना है और कोई और भी चीज़ें हैं, तो ऐसे आप एक रूटीन बनाइए। तो जिस तरीके से आपको रूटीन सेट हो उस तरीके से एक रूटीन बना के अपने बाथरूम को क्लीन कीजिए। मैंने अब टाइल्स को गीला करके इस पर अच्छे से मैंने डिटर्जेंट का पाउडर से अच्छे से रगड़ दिया था और फिर वाइपर से दोबारा पानी से धोकर वाइपर से इसे साफ़ कर दिया। जो भी टाइल्स थी वो अच्छे से साफ़ हो जाएंगी और शाइनी हो जाती हैं और एक सफाई का एक अलग से ही एहसास आपको होने लगता है। तो सारी टाइल्स मैंने कुछ इसी तरीके से साफ़ कर दी जो भी बाथरूम में लगी हुई थी चारों तरफ। तो कुछ इस तरीके से मैं अपना ये जो रूटीन है क्लीनिंग का इसे फॉलो करती हूँ। हमारी जो टैप वगैरह बाथरूम में होती हैं उनको भी क्लीन करना ज़रूरी होता है। तो मैं डेली बेसिस पर अगर बात करूँ तो मैं इसको ना डिटर्जेंट से ही क्लीन कर देती हूँ। और अगर आपको चाह चाहते हैं आपकी हार्ड वाटर स्टेन मिटाने हैं तो पानी के जो दाग धब्बे हो जाते हैं तो उनको भी आप ना हार्पिक की हेल्प से मिटा सकते हैं, हटा सकते हैं। बहुत ही आसानी से हट जाएंगे, कुछ और आपको लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कोई केमिकल वगैरह। इसको ट्राई करके देखिएगा आप, ये आपको ज़रूर काम करेगा। तो क्योंकि मैंने खुद इस्तेमाल किया है तभी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो मैंने अपना बाथरूम ऑलमोस्ट क्लीन कर दिया है। अब फ्लोर पर डिटर्जेंट मैं स्प्रिंकल कर दूँगी और इसके बाद इसको अपने मैंने एक ये ब्रश है जिसको हम बाथरूम या टाइल्स वगैरह क्लीन करने के लिए मैं इसको यूज़ करती हूँ। बहुत अच्छा है। अगर जैसे आपको कमर में दर्द रहता है तो ये बहुत काम की चीज़ है। ऊपर की टाइल्स जहाँ पे हाथ नहीं जाता है वहाँ पर भी साफ़ कर सकते हैं। तो मैंने ख़ास तौर पर ये इस बाथरूम के लिए ही मंगाया था कि क्लीनिंग के लिए, और काफ़ी अच्छा है। ये मैंने लोकल मार्केट से ख़रीदा है और बहुत ही यूज़फुल चीज़ है। तो ऐसा चाहें चीज़ तो आप अपने घर में रख सकते हैं, क्लीनिंग को ईज़ी बना देता है। इसके बाद पानी से अच्छे से आप वॉश करके मैंने वॉश कर दिया और बाथरूम हो गया है बिल्कुल क्लीन। वाइपर से उस पानी को पोंछ देंगे। नहाने के बाद एक हैबिट ज़रूर बनाइए कि बाथरूम से तब निकलेंगे तो पहले वाइपर लगा देंगे और बाथरूम बिल्कुल क्लीन और साफ़ सुथरा हमारा पूरे दिन के लिए पड़ा रहता है। तो दोस्तों इस तरीके से मैंने अपना बाथरूम साफ़ किया और आपके साथ शेयर किया। वीडियो कैसी लगी कमेंट ज़रूर कीजिएगा।